Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे ग्लोबल लेवल की। ग्लोबल लेवल पे आजकल जो एक हाई वोल्टेज, मैं कहूँगा एक काइंड ऑफ ड्रामा आप इसको कह सकते हो, चाइना ताइवान और साथ में यूएसए। लेकिन ये जो चल रहा है, चाइना की दादागिरी कहो या फिर ताइवान का यूएसए के साथ जाना या फिर यूएसए का अपना स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट, आप कुछ भी कहो, लेकिन इन सारी चीजों के रीजन, जो भी कोई रीजन हो इनके पीछे, लेकिन इसका जो कॉन्सिक्वेंस होगा वो अगेन फिर से चिप्स का शॉर्टेज, स्टॉक्स कौन से होंगे फोकस में, सेमीकंडक्टर बहुत इंपॉर्टेंट। देखिए लास्ट टाइम पे यूक्रेन वॉर से पहले मैं आपके लिए सेमीकंडक्टर की वीडियोस लेके आया था, वहां पे बहुत जबरदस्त रैली देखने को मिली थी। लेकिन अब देखिए, सबसे पहले अगर मैं आपको बताऊं कि अगर चिप्स की दुनिया की बात होती है तो कौन से देश नाम आते हैं, ताइवान, चाइना, साउथ कोरिया, ये इनका बहुत, मैं कहूँगा इवन जापान की भी बात कहूँ तो इनका बोलबाला है सेमीकंडक्टर की दुनिया में, चिप्स की दुनिया में, खास करके ताइवान का। अब आप सोच रहे होंगे यार ये अमेरिका जो है वो ताइवान के पीछे यहाँ पे, मतलब ताइवान के यहाँ पे इंटरेस्ट क्या है इसके। देखिए हर किसी देश के अपने स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट होते हैं। इंडिया की भी बहुत बड़ी बाउंड्री जो है वो चाइना से सटी हुई है, तो इंडिया के भी अपने स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट हैं। आपने देखा होगा वियतनाम वॉर, जब अमेरिका और वियतनाम का वॉर हुआ था, वहां पे देखिए ये नॉर्थ वियतनाम साउथ वियतनाम की कहानी देखिए। अगर मैं सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम या उसके बाद के वॉर्स में जाऊंगा तो बहुत डिटेल में यहाँ पे चर्चा हो जाएगी, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट ये वाला एरिया भी शांत बैठा था, लेकिन यहाँ पे चाइना हमेशा अपनी दादागिरी दिखाता है, चाहे वो यहाँ जापान के साथ हो, चाहे वो यहाँ पे देखिए ये, ये कंट्री साउथ कोरिया, ये भी मान के चलिए कि अमेरिका का ही देश है। जापान की बात करें, ये भी अमेरिका का ही, मतलब दोस्त का हो या देश ही कहो, ताइवान ये। अब आप सोचोगे यार, अब देखिए फिलीपींस, ये भी अमेरिका वाला ही है, लेकिन अगर आप देखोगे इसके इस एरिया में पूरी की पूरी जापान की दा-, चाइना की दादागिरी है। ये जो आप देखते हो ना, ये समुद्री सीमा जो होती है वो नॉटिकल माइल्स में नापी जाती है। अब ये मेनलैंड चाइना है, यहाँ से ये धीरे धीरे कहता है ये मेरा है, ये मेरा, मेरा है एरिया है। इवन आपको यकीन नहीं होगा, मैं अगर आपको ये कहूँ कि चाइना पता है कहाँ तक, कहाँ चाइना रहा, कहाँ मेनलैंड चाइना रहा, चाइना इन एरियाज में आके, जो आप बार बार सुनते हो ना कि ये आइलैंड, ये साउथ चाइना सी, इन एरियाज में आके, जो कि ये ब्रुनेई के, मलेशिया के, फिलीपींस के एरिया है ना, यहाँ पे इन टापूज पे ये, इन पे भी कहता है ये मेरा है। जरा सोचिए, मलेशिया और इनके सबके ये आइलैंड है ना, ये कहाँ चाइना रहा और इन पे कहता है ये सब कुछ मेरा है। तो जरा सोचिए, जरा सोचिए, ताइवान, यहाँ पे एक डेमोक्रेसी चलती है, यहाँ पे तानाशाही चलती है। तो कहाँ पे आप देखोगे अब अमेरिका जो है इसके सपोर्ट में, ये चाइना। लेकिन ये एरिया जो इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है, चिप शॉर्टेज के लिए। चिप शॉर्टेज हो सकती है अगर यहाँ पे कुछ गड़बड़ होती है तो। साउथ कोरिया, ताइवान, अब आपने पूरी ताइवान अमेरिका की कहानी समझ ली कि क्या कुछ चल रहा है।
ये देश अलग है, पहले ये दोनों एक ही थे, लेकिन जब यहाँ पे कम्युनिस्ट आ गए तो उन्होंने किसको भगा दिया, जो डेमोक्रेसी वाले थे उनको भगा दिया। डेमोक्रेसी वाले यहाँ रहने लग गए तो इन्होंने यहाँ डेमोक्रेसी स्थापित कर दी ताइवान में। लेकिन यहाँ पे क्या है, कम्युनिस्ट है। तो जब कम्युनिस्ट है, यहाँ पे क्या है, डेमोक्रेसी है, यहाँ पे जो है वो आपके लिए क्या एक काइंड ऑफ मैं कहूँगा राजा वाला शासन लगा लीजिए, और यहाँ पे क्या है, डेमोक्रेसी है। यहाँ प्रॉपर वोटिंग जैसे इंडिया में है, अमेरिका में है, उस तरीके की सरकार चलती है। अब आप समझ गए होंगे कि क्यों यहाँ पे चाइना डरा रहा है, धमका रहा है, लेकिन जो कुछ भी होगा अगर कुछ आगे बढ़ता है तो ये चिप शॉर्टेज के ऊपर लेके जाएगा। और आज हम चिप शॉर्टेज के ऊपर एक स्टॉक लेके आए हैं, मॉसचिप टेक्नोलॉजी। छोटा स्टॉक जरूर था पहले, लेकिन अब यह हजार करोड़ के मार्केट कैपिटलाइजेशन में पहुंच चुका है। अगर मैं आपको एक और स्टॉक बताऊं, देखिए लास्ट टाइम पे जब हमने सेमीकंडक्टर की बात करी थी तो ये दिसंबर 15 वाला वीडियो जरूर देखें। यहाँ पे स्पेल सेमीकंडक्टर के ऊपर हमने उस टाइम पे डिटेल में डिस्कशन किया था। छब्बीस रुपए का इसका शेयर था। तो स्पेल 26 से ये देखिए दिसंबर का महीना, और स्पेल का ये नहीं कि कारण, इसका कारण था ये जो करेक्शन रिजॉल्व हो रहा था ना, ये देखिए दिसंबर ये लेवल। अब आप कहोगे यार प्राइस एक्शन की हम बार बार आपके सामने बात रखते हैं, तो ये लेवल आप देखिए ये करेक्शन रिजॉल्व हो रहा था, बस यही कारण था आपके सामने वीडियो लेके आए थे तब स्पेल का। और स्पेल देखिए कहां से गया था, 26 से सीधे 100 तक का सफर इसने तय किया था। अमेजिंग। अब फिर से करेक्शन रिजॉल्व हो रहा है तो स्पेल है, लेकिन आज हम बात करेंगे मॉसचिप की। मॉसचिप की बात करेंगे, अगर मॉसचिप की डिटेल देखो और इसके रेवेन्यू के ग्रोथ को देखो तो आपको यार रेवेन्यू तो बहुत जबरदस्त तरीके से ग्रोथ कर रहा है, लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी अब देखने को मिल रही है। देखिए अभी तक सब कुछ लॉस था, और इंडिया के अंदर ये चाइना की डिपेंडेंसी, ताइवान की डिपेंडेंसी, साउथ कोरिया की डिपेंडेंसी, इन सब चीज को देखते हुए और जिस तरीके से इंडिया का खुद का एक बहुत बड़ा मार्केट, मार्केट है, तो आप देखो कितनी गाड़ियां बिकती हैं, हर महीने की कितनी गाड़ियां बिक जाती है अलग अलग कंपनीज की। वहां पे भी आजकल चिप्स की, सेमीकंडक्टर्स का मैं कहूँगा बहुत इंपॉर्टेंट रोल हो गया हर डिवाइस में। जिस तरीके से आईओटी आ रहा है, internet of things and all, आप देखोगे ऐसी सारी चीजों में, तो यहाँ पे जो है चाहे एरोस्पेस की बात करो, आईओटी सॉल्यूशंस की बात करो, डिफेंस की बात करो, कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करो, ऑटोमोटिव सेक्टर यानी कि आपके मैं कहूँगा automobile sector, medical, networking, telecommunication, हर जगह पे इसकी रिक्वायरमेंट है। तो इसीलिए ये इंडिया यहाँ पे आने वाले टाइम पे इनको ऊपर फोकस कर रहा है। और ये स्टॉक अभी क्यों रडार में आया है देखिए, मॉसचिप के अगर मैं मंथली चार्ट को देखूं तो ये स्टॉक में के फोकस में आने का कारण आप समझ जरूर गए होंगे कि कहाँ पे ये आया। देखिए, देख रहे हो रैली जरूर हुई है, ये दिसंबर वाली रैली देखिए, ये दिसंबर वाली रैली, उसके बाद ये देखिए करेक्शन कहाँ पे आया। तो ये करेक्शन जैसे ही रिजॉल्व होते हुए यहाँ पे देखने को मिल रही है, आपके सामने वीडियो आया। देखिए पहली रैली करेक्शन, दूसरी रैली करेक्शन, अब जो है एक बड़ी रैली की तैयारी और यहाँ पे चल रही है, और with the stop loss of this.
रिस्क हमेशा। तो चलो मान लो मैं यहाँ पे, मुझे लगता है कि मेरे पास यहाँ पे मात्र 25 पॉइंट या 20 पॉइंट का मेरे पास रिस्क टेकिंग कैपेबिलिटी है इस स्टॉक में, तो मैं यहाँ पे अगर मेरा 2000 का, अगर मेरा 2000 का जो है रिस्क टेकिंग कैपेबिलिटी है मेरे खुद की अफोर्डेबिलिटी ब्रैकेट में 2000 ही आता है, तो मैं 100 शेयर से ज़्यादा नहीं खरीदूंगा, क्योंकि 20 पॉइंट का है तो 100 शेयर से ज़्यादा नहीं। ये इंपॉर्टेंट है समझना, क्योंकि मैक्स लॉस जो है मैं 2000 ही अफोर्ड कर सकता हूँ, या फिर मुझे इसको ऑप्टिमाइज करना पड़ेगा। मान लो मैंने यहाँ पे 50 पे बाइंग करी इसकी with a stop loss of 40, 10 point का, और मेरा जो रिस्क टेकिंग कैपेबिलिटी था वो 2000 था, तो मैंने यहाँ पे कितने शेयर खरीदे, मात्र और मात्र बस 200। और ये देखिए कहाँ तक रैली गई, ऑलमोस्ट 50 से 90 की रेंज तक गया, 100 की रेंज तक गया, आपको गया रहा। चलो अब ये जो है ये प्रॉफिट यहाँ पे हुआ ऑलमोस्ट, अगर मैं देखूँ कि किस लेवल तक गया, 101 तक गया। मैं आप मान के चल रहा हूँ कि 90 पे आपने या 80 पे आपने बुक कर दिया, 10 के स्टॉप लॉस पे तीन, वन इस टू थ्री का यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लिया। तो चलिए समझ रहे हैं आप, तो ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, और हमेशा ये समझना क्यों इंपॉर्टेंट है वो आपने देखा, क्योंकि risk, risk management is the key. बार बार आपको कहा जाता है कि हाई मोमेंटम, हाई प्रोबेबिलिटी और उसके बाद रिस्क मैनेजमेंट। ये देखिए अब वीकली चार्ट्स को आप देख सकते हो, आप यहाँ पे डेली चार्ट्स को देख सकते हो कैसे सिचुएशन है, बिल्कुल रेंज बनी और ये पार अब बहुत इंपॉर्टेंट 200 एस एम के ऊपर है। तो इसीलिए मॉसचिप का शेयर है। और चाइना ताइवान की हमने बात करी, और इस तरीके से जियो पॉलिटिक्स और की सिचुएशन कहो या फिर जैसे रशिया यूक्रेन की चीज़ें कहो, तो काफ़ी इंटरेस्ट हमें भी है इन चीज़ों में, देखते रहते हैं चीज़ों को, पढ़ते रहते हैं, समझते रहते हैं। और साउथ चाइना सी की अगर आपको कुछ इशू की बात करें तो ये वाले आइलैंड है देखिए, जहाँ पे चाइना अपना हक जमाता है। देखिए स्प्रैटली आइलैंड्स, ये देख रहे हो, बीच में यहाँ पे सेनकाकू आइलैंड एंड ऑल थे, जो कि जापान और चाइना का काफ़ी मतभेद चला वहाँ पे। और यहाँ पे अभी ताइवान और चाइना का चल ही रहा है इश्यू, और ताइवान क्या है, बिल्कुल अमेरिका वाला, और चाइना जो है अभी बिल्कुल ऑलरेडी चाइना रशिया के ग्रुप में है, ताइवान अमेरिका के ग्रुप में है, तो कुछ भी कभी भी यहाँ पे चीज़ें हो सकती है। तो इसीलिए चिप की शॉर्टेज के ऊपर बहुत इंपॉर्टेंट इंडिया को भी फोकस कर रहा है, इंडिया खुद ही फोकस कर रहा है इस सेगमेंट में, उसे पता है कि अगर हाँ यहाँ पे शांति में अगर कुछ डिस्टर्बेंस होता है तो भाई खतरा तो इंडियन इकोनॉमी को भी पड़ेगा, वहाँ पे चीज़ें कहाँ से आएंगी, क्योंकि आधे से आपको यकीन नहीं होगा लेकिन ये सच्चाई है, इंडिया के अंदर बहुत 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 ज़्यादा रॉ मटेरियल चाइना से आता ही आता है, ये समझ लीजिए, ये सच्चाई है। बहुत बड़ी डिपेंडेंसी इंडिया की चाइना के ऊपर है, चाहे कितना बड़ा दुश्मन क्यों ना हो, बहुत बड़ी डिपेंडेंसी है। वाइंड अप करता हूँ वीडियो को, आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, and thank you, thank you for watching the video.